Hi guys, online help and tricks channel पे आप सब लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में aplogo को मैं जो लोन एप्लीकेशंस का review दूंगा, इस एप्लीकेशंस का नेम है Prime Lend. तो गाइस, Prime Lend एप्लीकेशंस का ऐड aplogo को फेसबुक और काफ़ी सारी जगह पे दिखने को मिल जाएगा। तो Prime Lend एप्लीकेशंस पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप लोग ज़रूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के अंदर aplogo को बताऊंगा Prime Lend एप्लीकेशंस का लोन प्रोसेस क्या है, क्या ये एप्लीकेशन सच में लोन देता है कि नहीं, ये एप्लीकेशन रियल है या फेक है, और aplogo को इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो गाइस, ज़रूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा। और गाइस, अगर कोई चैनल पे नए विजिट किया है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो गाइस, चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, Prime Lend एप्लीकेशंस को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस इस टाइप का आ जाता है। अवेलेबल लोन अमाउंट अप टू 1 लाख, नीचे गेट नाउ का ऑप्शन है, वहाँ पे क्लिक करने के बाद आ जाता है लॉगिन का ऑप्शन। लॉगिन करने के बाद आ जाता है फेस वेरिफिकेशन का ऑप्शन। फेस वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद आ जाता है personal information. Personal information fill करने के बाद आ जाता है बैंक अकाउंट डिटेल्स। तो बैंक अकाउंट डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे सबमिट का जो ऑप्शन है वो पे क्लिक करने के बाद आ जाता है review का ऑप्शन। तो गाइस, review पे आने के बाद नीचे aplogo को इस टाइप का इंटरफेस दिखने को मिल जाएगा। Congratulation, you can get loan up to 30,000। तो नीचे ट्रांसफर टू वॉलेट का जो ऑप्शन है वो पे क्लिक करने के बाद आ जाता है वॉलेट का ऑप्शन। तो नीचे गेट लोन का ऑप्शन है वो पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा please select the loan amount. तो यहाँ पे लोन अमाउंट सिलेक्ट करना होगा। तो मैं जो यहाँ पे लोन अमाउंट सिलेक्ट किया 30,000 95 डेज के लिए। तो नीचे बोरो मनी का ऑप्शन है, बोरो मनी पे क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है कि अगर कोई Prime Lend एप्लीकेशंस पे 30,000 लोन 95 डेज के लिए लेना चाहते हैं तो पहले पे करना होगा 796 रुपीज़। तो गाइस, अगर आप लोग Prime Lend एप्लीकेशंस पे 30,000 लोन के लिए पहले 796 रुपीज़ पे कर देते हैं तो आगे जाके Prime Lend एप्लीकेशंस की तरफ से aplogo को लोन नहीं मिलेगा। Prime Lend एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है। ये एप्लीकेशन लोगों को लोन देने के नाम पे सिर्फ लोगों से पैसा ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। और गाइस, ऐसे बहुत सारे लोन एप्लीकेशंस अभी प्ले स्टोर में आ चुका है जो लोगों को लोन देने के नाम पे सिर्फ लोगों से पैसा ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। तो ये सब एप्लीकेशन से आप लोग बच के रहिए और कोई भी एप्लीकेशंस पे लोन अप्लाई करने से पहले उस एप्लीकेशंस के बारे में पूरा जानकारी लीजिए, फिर जाके उस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए अप्लाई कीजिए। तो गाइस, Prime Lend एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई ना करें, नहीं तो आगे जाके aplogo के साथ भी फ्रॉड हो जाएगा। तो गाइस, अभी aplogo को मैं Prime Lend एप्लीकेशंस का review दिखाऊंगा। review देखने के बाद aplogo को पता चल जाएगा कि Prime Lend एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है। तो चलिए प्ले स्टोर में और देख लेते हैं कि इस एप्लीकेशंस के बारे में क्या review Diya Gaya Hy. तो गाइस, प्ले स्टोर में आने के बाद सीधा चले जाते हैं सी ऑल review पे। तो सी ऑल review पे जाने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे एक बंदा review दिया है, fraud asking processing fee before loan. तो इन्होंने ये कहा कि ये एप्लीकेशन फ्रॉड है, लोन देने से पहले बोलता है कि प्रोसेसिंग फ़ी पे कीजिए। नीचे और एक बंदा review दिया है ओवर स्टेप, और इन्होंने इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए 299 रुपीज़ पे कर चुका है, बट आगे जाके Prime Lend एप्लीकेशंस की तरफ से लोन नहीं मिला है। नीचे और एक बंदा review दिया है वेरी वेरी बैड ऐप, और इन्होंने भी इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए 299 रुपीज़ पे कर चुका है, बट आगे जाके Prime Lend एप्लीकेशंस की तरफ से लोन नहीं मिला है।
तो गाइस यहाँ पे जितने सारे review है, review देख के आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Prime Lend एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोगों को loan Dene के नाम पे सिर्फ लोगों से पैसा ले लेता है और आगे जाके loan provide नहीं करता है। तो गाइस Prime Lend एप्लीकेशन पे आप लोग loan के लिए अप्लाई ना करें, नहीं तो आगे जाके आप लोगों के साथ भी फ्रॉड हो जाएगा। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।